आज का टॉपिक है what is difference between fuse and M C B. चलिए जानते हैं। हालांकि दोनों का फंक्शन एक ही है, दोनों सर्किट प्रोटेक्टर हिसाब में काम करता है। Fuse का मैकेनिकल फंक्शन एक तार से जुड़ा हुआ होता है और दूसरी तरफ mcb दो प्लेट, कॉपर का प्लेट आपस में टच होकर कनेक्टिविटी देता है। जब ओवरलोड या शॉर्ट सर्किट होता है तो fuse बहुत कम समय में मेल्ट हो जाता है और हमारा इक्विपमेंट को बचाता है। mcb इसमें थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेता है, लगभग टेन मिली सेकेंड। Fuse को हम दोबारा यूज़ नहीं कर सकता है क्योंकि जब ये मेल्ट हो जाता है फिर दोबारा नया तार जोड़ना पड़ता है। mcb mcb को हम दोबारा रीयूज़ कर सकते हैं। जब mcb ट्रिप हो जाता है तब इसको लीवर को फिर उठा के फिर इसको यूज में लेते हैं। Fuse हमारे को कोई इंडिकेशन नहीं देता है। Fuse कट आउट होने के बाद ही पता चलता है कि शॉर्ट सर्किट ओवरलोड की वजह से fuse कट गया है। दूसरी तरफ mcb जब ट्रिप हो जाता है तो पता चल जाता है कि ओवरलोड या शॉर्ट सर्किट हुआ है। Fuse को हम लोग स्विच में काम नहीं ले रख सकते हैं, मगर mcb को हम लोग एज ए स्विच हिसाब में काम ले सकते हैं। मार्केट में दोनों ही अवेलेबल मिलता है। Fuse थोड़ा सा चीप रेट में मिलता है, दूसरी तरफ mcb थोड़ा सा कॉस्टली होता है। तो दोस्तों, आज हम लोग सीखा है कि Fuse और mcb के अंदर क्या क्या अंतर होता है। Please subscribe my channel and like and share. Thank you for watching.